आज हम सी लेंगे chhote bachche k liye kapde ka topa। तो उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। बच्चों को हम kapde ka topa पहना पहनाएंगे तो वो अच्छा रहेगा। अगर हम ऊन का पहनाएंगे तो उससे एलर्जी हो सकती है। तो kapde ka topa ही घर पर सिल के पहनाएं। आप इसे किसी भी कपड़े से बना सकते हैं। कपड़ा सूती होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। तो उसके लिए मैंने अब ये कपड़ा लिया है। इसे मैंने डबल फोल्ड करके बिछा लिया है। तो हम 10 इंच इसकी 10 इंच का हमने निशान लगा लिया है। इस तरफ भी लगा लेंगे हम। इसकी चौड़ाई लेंगे हम 15 इंच। यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे, सीधा कर लेंगे निशान को हम। ये देखिए 15 इंच हमने निशान लगा लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ से भी काट लेंगे हम। अब हम इसे एक फोल्ड और करेंगे। एक तो हमने ये कर, कर रखा है और एक फोल्ड हम इसे और करेंगे। अब हम 3 इंच का यहाँ से निशान लगाएंगे और हमारा जो ये कोना है इस पर हम गोल शेप में निशान लगा लेंगे ऐसे। फिर हम इसे कट कर लेंगे यहाँ से इस तरीके से। एक कट का निशान हम ऊपर लगाएंगे और एक कट का निशान हम छोटा सा नीचे लगाएंगे। ये देखिए, ये मैंने कट कर लिया है। अब हम एक पट्टी कट करेंगे अपनी। उसके लिए कपड़ा लिया हमने, इसको भी हम डबल फोल्ड कर लेंगे। 3 इंच पर हम इसे कट करेंगे चौड़ाई में।
ये हमारी बड़ी बड़ी पट्टी है, इसीलिए हम इसे लंबाई में भी कट करेंगे थोड़ा। तो मैं ये साढ़े छः इंच के ऊपर कट कर रही हूँ तो ये तेरह इंच की हो जाएगी क्योंकि हमने इसे डबल फोल्ड किया है। ये देखिए, और इसमें भी हम सेंटर में एक कट लगाएंगे इसको डबल फोल्ड करते हुए इस तरीके से। अब हम एक पट्टी और काटेंगे तकरीबन एक डेढ़ इंच की। इसे सीधा कटिंग कर लेंगे। देखिए, एक या डेढ़ इंच के हम इसे कट करेंगे। तो ये हमारा टोपा कट चुका है। इस एक्स्ट्रा कपड़े को हम रख देंगे। ये हमारा टोपा है और इसकी पट्टी काटी हुई है हमने दो। ये देखिए, तो इसको हम इसमें प्लेटें लगाएंगे। ये जो हमने बीच में इसमें कट लगाया था और टोपा में जो कट लगाया था, यहाँ से हम प्लेटें डालेंगे यहाँ से और इस गोलाई शेप में यहाँ तक, इस कट तक हम इतने हिस्से में प्लेटें डाल देंगे। और यहाँ से और यहाँ तक बाकी का हम इसमें डाल देंगे प्लेटें। इतने हिस्से में हम इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई करेंगे। तो चलिए हम इसकी सिलाई कर लेते हैं। तो ये मैंने प्लेटें आधी में लगा ली है। ये देखिए, मैंने इस प्लेटे को लगा लिया है यहाँ से यहाँ तक। अब हमने इस तरफ प्लेटें डालेंगे। अब हम ये हमारा सेंटर पार्ट आ गया है। इतना बाकी बचा हुआ आधा है जो हमारा, इसमें हम यहाँ से यहाँ तक इसमें प्लेटें डाल देंगे। यहाँ से यहाँ तक हम इसमें डाल देंगे आधे में। आधे में हमने उस तरफ डाल ली थी, पहले हमने प्लेटें उस तरफ डाली थी, अब हम इस तरफ डालेंगे। तो ये मैंने इस तरफ भी प्लेटें डाल ली हैं अपनी। ये देखिए, हमने थोड़ा सा हिस्सा सीधी सिलाई करके फिर प्लेटें डाली हैं इस तरफ, और फिर हमने आधे में आकर इस तरफ प्लेटें डाली हैं।
और थोड़ा सा हिस्सा हमने सीधी सिलाई की है यहाँ से यहाँ तक। तो चलिए अब हम इसकी पट्टी को फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हम एक फोल्ड करेंगे और फिर दूसरा फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे अपनी। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसमें सिलाई लगा ली है। पूरे में इस तरीके से सिलाई लगा देंगे हम। फिर अब हम इतना भाग जो है दूसरे पट्टे का हम छोड़ देंगे और ये वाला जो है हम इसमें एक बड़ी या मोटी या प्लेट डालेंगे। हम इसमें चार प्लेटें लगाएँगे मोटी मोटी। ये हमने प्लेटें लगा ली हैं और इतना भाग हमने इसमें छोड़ दिया है बांधने के लिए। इतना ही हमने उस तरफ छोड़ दिया था। अब हम इस पट्टी को फोल्ड कर देंगे। देखिए हम एक फोल्ड ऐसे करके और दोबारा हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। इस पर हम सिलाई लगा लेंगे ऐसे, पूरे में सिलाई लगा लेंगे हम। ये हमने सिलाई लगा ली है। तो ये हमारा टोपा तैयार है। ये देखिए, तो ये हमारा टोपा है। हमने अंदर भी इसका यही कपड़ा लगाया है और बाहर भी यही, तो इसका ये फ़ायदा कि हम इसे दोनों तरफ से पहना सकते हैं बच्चे को। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा कपड़ा, एकदम सॉफ्ट। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.